नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि हम लोग बात कर रहे हैं UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए ये सभी क्लासें आपकी ली जा रही हैं। और अभी आप सबसे पहले देख रहे होंगे कि हम लोग इतिहास के बारे में बात कर रहे हैं और इतिहास में भी हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास सबसे पहले कवर कर रहे हैं और इन्हें हम लोग विस्तार से पढ़ रहे हैं। और मेरा पहले भी कहना रहा है और अभी भी कह रहा हूँ, अगर आप लोग स्टेट PCS या सिविल सर्विस की तैयारी शुरू कर दी है या करना चाह रहे हैं तो ये क्लासें आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है और एक आपके एक तरह से आप देखें बेस भी आपका मजबूत होगा और इन्हें आप लोग इनके साथ क्लासों को आप लोग जब देख लेंगे तो आपका मुख्य परीक्षा में भी आसानी होगी आप लोगों को, ठीक है। तो आज हम लोग मगध राज्य का उदय देखेंगे। इससे पहले आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग क्या खत्म कर चुके थे, महाजनपदों का उदय देख चुके थे और इस इन सभी के लिए आपकी एक प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो उसी में आपकी सभी क्लासें डली रहेंगी और आप लोग देखते रहिएगा। अगर देखिए मगध साम्राज्य की बात करें तो आप देखेंगे मगध काफी महत्वपूर्ण साम्राज्य था। और एक बात और मालूम होना चाहिए कि मगध से हमेशा आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। तो मगध साम्राज्य के उदय के विषय में कुछ दशक पूर्व यह आम धारणा थी कि जिस प्रकार एक धार्मिक दार्शनिक पद्धति के रूप में बौद्ध धर्म गौतम बुद्ध के मस्तिष्क की उपज था, उसी प्रकार एक राजनीतिक शक्ति के रूप में मगध का उत्कर्ष केवल सैन्य बल, राजनीतिक और कुटिल कूटनीति के कारण हुआ। इसके मुख्य अभिकर्ता बिंबिसार, अजातशत्रु, शिशुनाग, महापद्मनंद अथवा चंद्रगुप्त मौर्य थे और इन्होंने आप देखेंगे कि मगध पर राज किया हुआ है। मगध की विशिष्ट भौगोलिक अवस्थिति ने उसके उदय को ठोस आधार प्रदान किया। मगध की राजधानी राजगृह गिरिव्रज और विभिन्न पहाड़ियों से घिरी हुई थी। यानी कि कहने का मतलब है कि मगध की जो राजधानी राजगृह थी, ये आप देखिए कि विभिन्न पहाड़ियों से घिरी हुई थी और उसके पास व्यापक प्राकृतिक संपदा भी थी। और मगध की दूसरी राजधानी पाटलिपुत्र थी और जो गंगा, गंडक और सोन नदियों के संगम पर स्थित एक जल दुर्ग के समान थी और नदियों की बहुलता के कारण इस क्षेत्र का आर्थिक व्यापारिक महत्व भी बढ़ गया और प्राकृतिक संसाधनों की दृष्टि से भी मगध लाभदायक स्थिति में था और यह क्षेत्र आर्थिक दृष्टि से भी लाभदायक स्थिति में था। एक तरह से आज के आप लोग पंजाब को ले लीजिए, आप सभी जानते हैं कि खेती किसानी के हिसाब से आप देखते हैं पंजाब बहुत ही फल फूलता रहता है, समझ रहे हैं। तो आप देखते हैं व्यापार के भी वहाँ ये व्यापार का भी माहौल आएगा। तो यही स्थिति आप कह सकते हैं कि उस समय किसकी रही होगी, मगध की रही होगी।
और यह क्षेत्र आर्थिक दृष्टि से उन्नत भी था और आरंभिक आहत मुद्रा, मुद्रा की ढेर इन्हीं क्षेत्रों से प्राप्त हुए हैं। लोहे भंडार की दृष्टि से भी मगध लाभप्रद स्थिति में था और इस क्षेत्र में उपलब्ध लोहे के भंडार का उपयोग अस्त्र शस्त्रों के निर्माण और कृषि उपकरणों के निर्माण के लिए सफलतापूर्वक किया गया। और मगध के उदय में यहाँ के लोगों की सामाजिक तत्परता तथा उनका रूढ़ी विरोधी होना जैसे कारक भी महत्वपूर्ण थे, क्योंकि मगध का क्षेत्र आर्य सभ्यता के बाहर रहा था और इसकी दृष्टि रूढ़ी मुक्ति थी और इसमें प्रसार की अदम्य आकांक्षा विद्यमान थी। मगध के उत्थान में वहां की भौगोलिक स्थिति ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। यह राज्य उत्तरी भारत के विशाल तटवर्ती मैदानों के उत्तरी और निचले भाग के मध्य अति सुरक्षित स्थिति में स्थिति में अवस्थित था और इसकी दो ही राजधानी, दोनों राजधानियां थीं, राजगृह और पाटलिपुत्र। सामरिक दृष्टिकोण से अत्यंत सुरक्षित थी ये और राजगृह चारों तरफ से आप देखेंगे पहाड़ियों से घिरा हुआ था और दुश्मन इस पर आसानी से आक्रमण कर विजय प्राप्त नहीं कर सकता था। आप समझ रहे हैं, सुरक्षित राजधानी आप कह लीजिए। आप देखिए डर ही नहीं रहता था उन्हें और इतने आसानी से इस पर कब्जा करना, आक्रमण करना आसान भी नहीं था। राजगृह की चिंता चिंता से मुक्त होकर मगध के शासक साम्राज्य विस्तार की तरफ समुचित ध्यान दे सकते थे और राजगृह की ही तरह पाटलिपुत्र की सामरिक स्थिति भी अत्यंत सुदृढ़ थी। यह वस्तुतः एक जल दुर्ग के समान थी जिसमें चारों तरफ से नदियां थी और यह नगर गंगा और गंडक सोन के मुहाने पर स्थित था। सरयू और पुनपुन नदियां भी पाटलिपुत्र के इर्द गिर्द ही रहती थी, बहती थी और वस्तुतः पाटलिपुत्र चारों तरफ से नदियों से घिरे होने के कारण अत्यंत सुरक्षित स्थिति में था और इन नदियों को पार इन नदियों को पार कर आसानी से पाटलिपुत्र पर आक्रमण करना संभव भी नहीं था। इसलिए यहाँ के शासकों को बाहरी आक्रमण और अपनी राजधानी की सुरक्षा की चिंता नहीं होती थी। एक बात आप लोग समझ लीजिए, मान लीजिए कि आपके पास दो घर हैं, ठीक है, एक उदाहरण के लिए मान रहे हैं, और आप सोचिए कि आपको डर नहीं है कि आपका सुरक्षित घर है दोनों जगह, आपको चोरी का डर नहीं है, किसी के आक्रमण का डर नहीं है, तो आसानी से आप काम कर सकते हैं, माइंड फ्री रहेगा आपका। तो इनके साथ भी आप देखिए यही होता था, समझ रहे हैं आप लोग। अब आपको डर है कि कहीं इस घर में चोरी ना हो जाए, कोई कब्जा ना कर ले, तो आप समझ सकते हैं कि आप आसानी से काम नहीं कर पाएंगे, आप स्वतंत्र होकर काम नहीं कर पाएंगे। तो इनके साथ ऐसा ही माहौल था, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि इसमें आपके मगध की आर्थिक संपन्नता ने भी मगध के उत्थान में सहायता पहुंचाई। मगध का क्षेत्र अत्यंत उपजाऊ था, क्योंकि इस क्षेत्र में वर्षा भी अधिक होती थी और इसलिए बिना ज्यादा परिश्रम के उपज अधिक होती थी और अतिरिक्त अतिरिक्त उत्पादन के आधार पर उद्योग धंधों एवं व्यापार वाणिज्य का भी विकास हुआ और व्यापार के विकास में नदियों का भी योगदान था। उद्योग धंधों के विकास के साथ साथ छठी शताब्दी ईसा पूर्व में नगरों का उत्थान हुआ और राज्य अब विभिन्न प्रकार के उगाह उगाहे गए करों के आधार पर आर्थिक रूप से संपन्न बन गया। आर्थिक संपन्नता ने उसे अपनी सैन्य शक्ति के संगठन और विस्तार का मौका दिया, जिसके आधार पर आप देखेंगे मगध के शासक साम्राज्यवादी नीति का अनुसरण कर सकते थे। एक तरह से आप कह सकते हैं कि मगध चारों हर दिशा में देखिए आप फल फूल रहा था। ठीक है, मगध के शासकों ने सैन्य संगठन के मामले में बहुत दिलचस्पी ली। अभी तक युद्ध में घोड़ों का व्यवहार मुख्य रूप से अभी तक युद्ध में घोड़ों का व्यवहार मुख्य रूप से किया जाता था, परंतु मगध के शासकों ने हाथियों को अपनी सेना में स्थान देना आरंभ किया। यानी कि आप कहिए कि एक तरह से हाथी भी अब सेना में शामिल किए जाने लगे थे, तो और अच्छी तरह से योद्धों को लड़ा जाने लगा था। परंतु मगध के शासकों ने हाथियों को भी दिया और हाथियों की अनेक उप, अनेक उपयोगिता थी। वे दलदली इलाकों में भी व्यवहार में लाए जा सकते थे। आप देखिए, जबकि घोड़ों की उपयोगिता ऐसे इलाकों में नहीं के बराबर होती थी जहां आप देखिए कि घोड़े नहीं पहुंच सकते थे, वहां हाथी पहुंच जाते हैं। हाथियों से दुर्गों दुर्गों के भेदने का काम भी लिया जा सकता था। मगध के इर्द गिर्द के जंगली इलाकों से हाथी पर्याप्त संख्या में उपलब्ध हुए और जिसके बल पर मगध की सेना में हाथी की टुकड़ी का विशेष महत्व हो गया। और अन्य समकालीन शासकों के पास गज सेना की कमी हुआ करती थी। और इसी प्रकार मगध को एक अन्य लाभ था, उसके इलाके में लोहे की अनेक खाने भी थी और इस खानों से प्राप्त लोहे से युद्ध में नए अस्त्र शस्त्र तैयार किए गए। और अन्य राज्यों के पास अवंती को छोड़कर लोहे की कमी थी और वे मगध की सेना जो नए अस्त्रों शस्त्रों से सुसज्जित थी का प्रभावशाली ढंग से सामना नहीं कर सकते थे। तो इन सभी के मामले में आप देखिए मगध काफी फल फूल रहा था। मगध के उत्थान में वहां के शासकों ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। मगध में एक के बाद एक अनेक ऐसे शक्तिशाली शासक हुए जिन्होंने सैन्य बल और कूटनीति के आधार पर मगध की सीमा का विस्तार किया। मगध साम्राज्य की नींव बिंबिसार और अजातशत्रु जैसे महान सेना नायकों और नीति निपुण शासकों ने डाली। अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए इन शासकों ने उचित अनुचित प्रत्येक प्रकार का मार्ग अपनाया। और बाद में आप देखेंगे शिशुनाग और महापद्मनंद जैसे प्रतापी शासकों ने भी मगध की सीमा का विस्तार किया। ठीक है, तो आप देखिए कि बिंबिसार और अजातशत्रु जैसे सेना नायकों ने इसे शुरू में क्या इसकी नींव रखी मगध साम्राज्य की। आप देखेंगे बृहद्रथ वंश, हर एक वंश से पहले मगध में बृहदत्त वंश का साक्ष्य मिलता है, यानी कि पुराण और महाभारत में इसका साक्ष्य मिलते हैं, जिसकी राजधानी गिरिव्रज थी और जिसे वसु द्वारा स्थापित होने के कारण वसुमती भी वसुमती भी कहा जाता था। वसु के बाद बृहद्रथ, तत्पश्चात जरासंध और अंत में आप देखेंगे रिपुंजय बृहदत्त वंश का अंतिम शासक हुआ, हुआ। तो इसे भी याद रखिएगा। इनके देखिए पहले शासक को आप लोगों को याद रखना है और अंतिम शासक को याद रखना है, और कोई महत्वपूर्ण शक्तिशाली शासक हुआ तो वंश में उससे शासक के बारे में भी सामान्य जानकारी रखा गई है। इन्हीं से क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है।
फिर आप देखेंगे हर्यक वंश आता है और ये 544 से लेकर चार सौ बानवे ईसा पूर्व तक रहता है। इसमें बिंबिसार सबसे पहले मगध साम्राज्य की वास्तविक महत्ता का संस्थापक बिंबिसार को माना जाता है और जो हर्यक वंश के नांगकुल नामक शाखा के सम, के संबंधित था। और जैन ग्रंथ उत्तराध्ययन सूत्र में बिंबिसार का उपनाम सैनिक मिलता है। क्या? सैनिक मिलता है। और इसके मगध साम्राज्य को प्रोत्साहन देने के क्रम में कई प्रकार के उपकरण अपनाए। प्रथम उसने सैनिक प्रसार पर बल दिया और अंग महाजनपद को मगध साम्राज्य में मिला लिया। दूसरा उसने काम किया कि सोलहवीं और सत्रहवीं सदी के यूरोपीय शासकों की तरह वैवाहिक संबंधों के माध्यम से अपनी राजनीतिक कूटनीतिक स्थिति मजबूत की। आप सोचिए कि सोचिए कि बगल में कोई राज्य लगा हुआ है, आप समझ रहे हैं, तो उससे अपने अपनी बेटी की शादी कर देना या उनकी बेटी से शादी कर लेना, इस तरह के विवाह संबंध स्थापित होने लगे। ठीक है। और उसने कुशल वज्जी संघ मध्य क्षेत्र से वैवाहिक संबंध कायम किए। दूसरी तरफ बिंबिसार ने प्रशासनिक सुधार के लिए भी कदम उठाए और यथा स्थायी सेना का निर्माण, भूमि की पैमाइश आदि करवाया। फिर आप देखेंगे अजातशत्रु हुआ, ये आप देखेंगे चार सौ बानवे से लेकर ये आपका चार सौ साठ ईसा पूर्व, इसे कुनिक भी कहते हैं। अजातशत्रु जो कि बिंबिसार का उत्तराधिकारी था, उसने मगध साम्राज्य की परंपरा को आगे बढ़ाया और जैन ग्रंथ उत्तराध्ययन सूत्र में अजातशत्रु का उपनाम कुडिक कुनिक मिलता है। और सर्वप्रथम उसने सोलह वर्षों के निरंतर प्रयत्नों के पश्चात वज्जी संघ को जीतकर मगध साम्राज्य में मिला लिया था। फिर आगे चल के कौशल महाजनपद के विरुद्ध भी उसने उसे सफलता मिली। उसने कौशल को भी मगध साम्राज्य में मिला लिया था। इस प्रकार अजातशत्रु ने मगध साम्राज्य को सुदृढ़ किया और राजगृह में सप्तपर्णी गुफा में प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन कराता था और भरहूत अभिलेख में बुद्ध तथा अजातशत्रु के मिलन का वर्णन भी मिलता है। फिर आप देखेंगे उदयन, उदयन हुआ, ये आप देखेंगे चार सौ बासठ से लेकर चार सौ इकतालीस ईसा पूर्व तक रहता है। यह भी अपने पिता के समय चंपा का उपराजा था। उदयन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य गंगा और गंगा व सोन नदियों के संगम पर पाटलिपुत्र की स्थापना व राजधानी वहां ले जाना था। उदयन के समय में भी अवंती से युद्ध हुआ, लेकिन निर्णायक रहा और यह जैन धर्मावलंबी भी था जिसने अपनी राजधानी के मध्य एक जैन चैत्यागृह का निर्माण कराया था। वह नियमित व्रत रहता था। हर एक वंश के अंतिम राजा हुए नागदर्शक को जनता ने हटाकर मगध के राज सिंहासन पर शिशुनाग को बैठाया और जिसने कालांतर में शिशुनाग वंश की स्थापना की। तो इसके भी आप लोग हर एक वंश के अंतिम राजा का नाम भी याद रखिए, नागदर्शक था। ठीक है।
फिर आप देखते हैं शिशुनाग वंश आ जाता है, ये 412 से लेकर 344 ईसा पूर्व तक रहता है। इसमें सबसे पहले आप देखेंगे शिशुनाग, तो शिशुनाग वंश का प्रथम शासक शिशुनाग था, जो महत्वाकांक्षी शासक था और व्यापक असंतोष व अराजकता की स्थिति में जनता ने विद्रोह कर दिया और शिशुनाग नामक योग्य अमात्य को बनारस का उपराजा मगध का राजा बना दिया था। और शिशुनाग को एक शक्तिशाली महाजनपद अवंती के विरुद्ध सफलता प्राप्त हुई और उसने 100 वर्षों की प्रतिस्पर्धा का अंत करते हुए अवंती को मगध साम्राज्य में मिला लिया और वज्जियों के ऊपर नियंत्रण स्थापित करने के लिए उसने वैशाली को राजधानी बनाया। फिर आप देखेंगे कालाशोक आता है, इसका समय रहता है 394 से आप देखेंगे 366 ईसा पूर्व तक। काकवर्ण, काकवर्ण ने अपनी राजधानी पुनः पाटलिपुत्र को बनाया और इसके बाद आप देखेंगे कि पाटलिपुत्र ही मगध की राजधानी बनी रही। द्वितीय बौद्ध संगति, द्वितीय बौद्ध संगति का आयोजन काकवर्ण के शासनकाल में वैशाली में ही हुआ था। काकवर्ण की मृत्यु के बाद उसके 10 पुत्रों ने शासन किया, जिसमें नंदवर्धन व पंचमक प्रमुख थे और पंचमक को धोखे से मारकर महापद्मनंद ने नंदवंश की स्थापना की थी। और नंदवंश में आप देखेंगे नंदवंश पहला ऐसा राजवंश था जिसने बिंबिसार के द्वारा डाली गई नींव पर प्रथम बेहद महा मगध साम्राज्य की स्थापना की, जिसके कारण महापद्मनंद को उत्तर भारत का प्रथम महान ऐतिहासिक सम्राट माना जाता है। और महापद्मनंद को कली का अंश और सर सर्वक्ष सर्वक्ष तंत्रक एकराट और दूसरे परशुराम का अवतार या फिर भार्गव का अवतार भी माना जाता है। किसे? महापद्मनंद को। खारवेल के हाथी गुफा अभिलेख में यह संकेत मिलता है कि उसने कलिंग पर विजय करके उसे मगध साम्राज्य में मिला लिया था। घनानंद के बारे में भी आप लोग सुनते हैं। नंदवंश का अंतिम शासक होता है घनानंद, और जो सिकंदर का समकालीन था। और जेनोफोन ने अपने साइरोपीडिया में घनानंद को सबसे धनी व्यक्ति बताया। और धनान धनानंद के प्रमुख सेनापति भद्रशाल थे और प्रमुख मंत्री कलप थे। और इसके अन्यायपूर्ण शासन से परेशान होकर तत्कालीन जनता ने कई विकल्प ढूंढने का प्रयास किया और कालांतर में विष्णुगुप्त या चाणक्य की सहायता से नंद वंश को उन्मूलित कर चंद्रगुप्त मौर्य मगध में मौर्य वंश की स्थापना की थी। आप सभी लोगों ने ये एपिसोड देखे होंगे, कई आप लोगों के टीवी पर भी आते रहते हैं, आप लोगों को कई जगह देखने को मिल जाएंगी, कहानियां भी देखने को मिल जाएंगी कि कहते हैं कि देखिए घनानंद ने चाणक्य की एक तरह से आप देखिए, जिन्हें आप लोग विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं, इनकी भर सभा में आप देखिए बेइज्जती की। क्या हुआ कि आप देखिए सिकंदर भारत पर आक्रमण करने के लिए आ रहा था और चाणक्य ने क्या किया कि सभी राजाओं को इकट्ठा करने की बात की और इसी के क्रम में आप देखिए कि चाणक्य घनानंद के पास जाते हैं, लेकिन घनानंद उस समय आप देखिए कि घमंड में था एक तरह से आप कह लीजिए, और बड़ी बेइज्जती करता है घना घनानंद किसकी?
चाणक्य की, और अपने दरबार से निकाल देता है, उनकी चोटी कटवा देता है। तो आप देखिए वो प्रण लेते हैं, कहते हैं कि चाणक्य, और उसके बाद चंद्रगुप्त एक आप कहते हैं कि छोटी निचली जाति का था, उसे उठाकर आप देखिए कि एक राजा बना देते हैं। तो इसीलिए तो गुरु का महत्व आप लोग समझते हैं ना कि गुरु का महत्व जिंदगी में बहुत जरूरी होता है। अब देखिए विदेशी आक्रमण भी हुए, ईरानी आक्रमण। सर्वप्रथम छठी शताब्दी ईसा पूर्व के मध्य ईरान में हकमनी साम्राज्य की के संस्थापक साइरस द्वितीय मकरान होते हुए भारत में प्रवेश का प्रवेश का इन्होंने असफल प्रयास किया, लेकिन ये सफल नहीं हुए। जिनके विषय में जानकारी का एकमात्र स्रोत क्लासिकल ग्रीक एवं रोमन लेखकों के विवरण से मालूम चलता है हमें, जिसमें नियारकस और मेगस्थनीज के अनुसार साइरस ने भारत पर कभी आक्रमण नहीं किया, जबकि एरियन स्ट्रेबो और जेनोफोन ने उसमें उसके भारत अधिकार की पुष्टि भी की। भारत पर आक्रमण करने में प्रथम सफलता दारा दारा फर्स्ट को प्राप्त हुई थी, और जिसने भारतीय आधिपत्य के विषय में अभिलेखीय प्रमाण भी उपलब्ध हैं। उसके बे, बेहिस्तून अभिलेख से तेईस प्रांतों सतगु गदर का उल्लेख मिलता है। पारसी पारसी पॉलिस और नक्श ए रुस्तम से हिंदू का उल्लेख मिलता है, जो उसके साम्राज्य का बीसवां राज्य था। तीन सौ इकतीस ईसा ईसा पूर्व में लड़े गए अरोवेला की युद्ध से भारत में पारसी अधिपत्य की समाप्ति हो गई, और जिसमें सिकंदर ने दारा थर्ड को हराकर उसकी सेना को नष्ट भ्रष्ट कर दिया था। और सिकंदर का भी आप देखते हैं कि भारत पर आक्रमण हुआ था, तो ये भी याद रखिएगा। क्या रखिएगा, ये भी याद रखिएगा। ईरानी आक्रमण की बात करें अगर हम लोग भारत पर, तो ईरानी संपर्क के कारण पश्चिमोत्तर प्रदेशों में खरोष्टी लिपि का जन्म हुआ, जो अरमाइक से उत्पन्न उत, उत्पन्न मानी जाती है। क्षेत्रीय शासन प्रणाली का भारत में विकास हुआ। शक कुषाण अभिलेख उत्कीर्ण करने का की प्रथा भी इसी समय प्रारंभ हुई। स्काईलैक्स द्वारा समुद्री मार्ग की खोज से विदेशी व्यापार वाणिज्य प्रोत्साहित हुआ। ईरानी संपर्क ने भारतीय कला को भी प्रभावित किया। मौर्यकालीन कला पर इसका प्रभाव स्पष्ट दृष्टिगोचर होता है। शिलालेख खुदवाने, पत्थर को चमकीला बनवाने की प्रथा आदि का विकास भी हुआ। सम्राट के जन्मदिन पर केश प्रक्षालन का उत्सव और स्त्री अंगरक्षकों की नियुक्ति की प्रेरणा भी ईरानी राजाओं से प्राप्त हुई। आप सभी को जानते हैं इस बात को, मुझे लगता है कि जब आप देखिए कि कुछ व्यक्ति दूसरे क्षेत्र में जाते हैं तो अपनी संस्कृति लेकर वहां जाते हैं, अपने यहाँ की जो भी व्यवस्थाएं रहती हैं उन्हें लेकर जाते हैं, और वहां आप देखिए कि वो छोड़ देते हैं। आप सोचिए कि वहां के लोग भी उन्हें अपना लेते हैं। ठीक है, आज आप देखिए कि पश्चिमी दुनिया की आप लोग सभ्यता को अपना रहे हैं, हम लोग एक तरह से संस्कृति को, आप समझ रहे हैं।
और हमारी संस्कृति को आप देखिए कि कई देश के लोग अभी भी आप देखिए बनारस में आते हैं, अंग्रेज आते हैं या नहीं आते हैं, और वो साड़ी वाड़ी पहन के पूरा, समझ रहे हैं आप लोग, तो हम लोग उनकी संस्कृति को अपना रहे हैं, वो हमारी संस्कृति को अपना रहे हैं। यूनानी आक्रमण, ईरानी आक्रमण के पश्चात भारत को यूनानी आक्रमण या मकदूनियाई शासक सिकंदर का आक्रमण का सामना करना पड़ा और 20 वर्ष की अवस्था में ही सिकंदर फिलिप द्वितीय का पुत्र राजा बना। और उसके बाद आप देखेंगे 331 बीसी में और बेला और बेला के युद्ध में दारा थर्ड को पराजित कर देता है और हकमनी साम्राज्य को समाप्त कर दिया और वल्ख बैक्टीरिया बैक्टीरिया में अपना उपनिवेश स्थापित कर भारत अभियान की ओर अग्रसर हुआ और खैबर दर्रा के द्वारा वह भारत में प्रवेश कर लगभग 19 महीने तक रहा। और तक्षशिला नरेश अम्भी हिंदू कुश के उत्तरी क्षेत्र का शशि गुप्त और पुष्प पुष्क पुष्कलावती का संजय ने भारत अभियान में सिकंदर की सहायता भी की थी। सिंधु नदी पार का सिकंदर ने वितस्ता और झेलम या जिसे आप लोग हाई डिस्पीज के युद्ध में राजा पोरस को पराजित किया था। एक क्वेश्चन से भी कई बार पूछ लेता है कि जो वितस्ता या झेलम या हाई डिस्पीज का युद्ध हुआ था किन किन के बीच हुआ था? राजा पोरस और सिकंदर। इसमें आप देखिए राजा पोरस हार गए थे। सिकंदर में भारत में दो नगरों की स्थापना भी की, वह प्रशासनिक निपुणता का परिचय देते हुए भारतीय एकता को प्रोत्साहित किया और जिसके फलस्वरूप कालांतर में चंद्रगुप्त मौर्य ने आसानी से जीतकर इन प्रदेशों को अपने साम्राज्य में मिला लिया। यूनानी आक्रमण का भारत पर प्रभाव अगर देखें तो भारत व पश्चिमी देशों के मध्य व्यापारिक संबंध मजबूत हुए। पश्चिमोत्तर क्षेत्र में अनेक यूनानी उपनिवेशों सिकंदरिया, निकया, बहु के केफला की स्थापना हुई। पश्चिमोत्तर भारत में राजनीतिक एकता का सूत्रपात हुआ। भारत में यूनानी मुद्रा के अनुकरण पर उलोक शैली के सिक्के ढाले गए। कला व ज्योतिष के क्षेत्र में भारतीयों ने बहुत कुछ सीखा। मौर्य स्तंभों के शीर्ष पर पशु आकृतियां, गंधार कला शैली का विकास हुआ। सिकंदर के साथ अनेक इतिहासकार व लेखक भारत आए, जिन्होंने तत्कालीन भारत के राजनीतिक दशा की दिशा की दशा के विषय में बहुत कुछ लिखा और जिससे इतिहास के पुनर्निर्माण में सहायता मिलती है। फारस के क्रमबद्ध इतिहास लेखन में सिकंदर के आक्रमण की तिथि 326 ईसा पूर्व बताई जाती है, बीसी ठीक है। और परंतु उपयुक्त प्रभावों के बावजूद भारतीय सभ्यता व संस्कृति का मूल पूर्णतः अप्रभावित रहा। तो ये था आपका मगध राज्य के बारे में। किसके बारे में? मगध राज्य के बारे में। और इससे क्वेश्चंस पूछा जाता रहता है, तो मुझे लगा कि इसके बारे में भी बात कर लेनी चाहिए। अब मगध के बाद आता है आपका मौर्य साम्राज्य, और इससे भी आप देखिए आपकी परीक्षाओं में हर साल क्वेश्चंस आते रहते हैं मौर्य साम्राज्य के बारे में। और 323 ईसा पूर्व से लेकर 185 ईसा पूर्व तक ये मौर्य साम्राज्य आपका रहता है। इसके, इसमें आप देखते हैं कि चंद्रगुप्त हो, फिर चाहे आप देखिए कि आपका अशोक हो, इस तरह के कुछ आपके शासक भी हुए, उन पर भी हम लोग विस्तार से बात कर लेंगे। और आपके कोई सवाल हुआ करे तो आप लोग बताइए, उनकी भी हम लोग बात करेंगे। कोई सुझाव हो तो उन-, उन्हें भी बताइएगा, वो भी हम लोग देखेंगे, ठीक है।